वाट्सो गाइस केसे काइस आज की बहुत ही सांधार होगी क्योंकि आज मैं आपको एक बहुत ही सांधार चीज़ बताने जा रहा हूँ काइस जो मैंने स्टूडियो अपने स्टूडियो इसको पूरा कंप्लीटली बनवाने में हमें लगए 3.5 लाक रुपे तो आज अंदर यंतर का पूरा हमने डेकोरेशन करवाया है वीडियो बहुत ही सांधार है तो आप मेरे स्टूडियो जलू देखी वीडियो बहुत अब से कम नहीं है चाहिए आपको पताक सब्सक्राइब बताता हूं तो आप अजाए आप अए आप के फाइनली हमारे स्टूडीयो की पूरी लाइट है चलो कर दी ए और मैं गाइस हमारे गॉर्ष बता दू तो गाइस हमारे यह इस्टूडीयो यह मैं 100 प्लस लाइट लाइट है तोटल 112 लाइटे लगें कम्प्लेटली तो यह बहुत ही ज्यादा होती हैं इसलिए लग मैंने ज्यादा लाइटे लगवा है ताकि हमें वीडियो क्वालेटी अच्छे चीए थी और गाइस में क्या मुहाई से वीडियो शूट काता था करता हूं तो इसलिए तोड़ा डिए तो आपने बताता हूं हमरे स्टीं में क्या क्या सामन रखा हो है फूरा कमपलेटली अं nuoपी वीडियो निए अपको शापी लाइट व्यूआड है तोकाइस आप यह देख रहे हैं हमारे जो हमने अपने च्छोटी में जो सेलिंग करवा राकी उसमें काफी लाइट क है येधिए जैस चोटी-छोटी है ग्रीन लाइट है वाइट है को चमने कलर्फुल लाइट है यह देखिए है और यह क्या थोड़ा लाइट का इश्यू हो रहा है और यह देखिए हमने यहां पर एक जूमर लगवा रखाए यह मैं आपको इसकी एक पास फोट किछाता हूं हमारे जूमर है जो जो हमारे स्टूडिय को 20 सेंटर में लगवा है गाइस मैं बता दूं को आपकी इसकी कीम कीमा थे 40,000 रोप इसकी कीमा थे सबसमेंगा यही लगा हुआ देखिए मैं आपको बताता हूं कि अब आज भी करता है साथ में इसमें एक Bluetooth डिवाइस लगा हुए जो भी कनेक्ट हो जाता है और मैं आपको इसका इना है स्वीज ओन आफ करने पर यह कलर भी चेंज होता है यह देखिए मैं बताता हूं आपको इस देखिए यह देखिए रेड होगा है फुली वह देखिए वाइट ब्लू भी होगा यह देखिए यह तोड़ादार ब्लू यह फुल ब्लू तो गाइस सबस्दाइब कीमत है इसी जूमर की है चलिए आप में आपको और भी बताता हूं अपने इस चुड़ी में मैंने क्या क्या रख रखा है और क्या क्या डेकूरेट करने वादा हूं मैं आगे भी तीके गाइस अब हम लोग जूमर से थोड़ा आगे वड़ते हैं यहां पर से में दोने साइट यहां पर दो फेन के लिए हमने प्लग छोड़ रखें एक रहा और यह कुछ साइड है जैसे कि आपको मने बता दिया था वह सामने लिए दिवाल पर हमने थोड़ा ग्रीन बोक करवा रखा है कलर ताकि कुछ हमें ग्रीन बेक्राउंड पर सूट करने प आपको बताता हूं फटाक से जिसमें वीडियो बनाता हूं बोर रही है मेरी यह टेबल है जिस पर मेरा सामने रख लिया था कंप्लीटली और यहां पर मैंने एक एक्स्टेंशन बोर्ट रखा हुआ है जिससे में काई अगेरा से सोल्डरिंग में गरता हुआ रहता हूं पस यही बस यही कुछ यहां पर देखता हूं कि मैं क्या जोगाड़ा सकता हूं क्या बना सकता हूं जो मेरे पर सामने बिले बले इस मेरे पास भौट ही सारह आख़ा हुआ हूए इस टाइप का पवारणे यह मेरें बहुत बड़ी चीज है फिलाल आपके लिए यह कवारी होगा तो वाइस मेरे पास हर एक छोटी से छोटी चीज मिल जाएगी अविलेबल यहां पर यहां पर यहां पर मेरे बोटल के ढखकन भी करेक्शन कर रखा था ताकि मैं और भी बीड़े बना रहता हूं कुछ छोटी-छोटी मोटर वगएरा और कुछ बियर वगएर के ने ख रयवकोड है जो कुछ मैंने पुराने एकस्परिमेंट करेकीन है और फिलार मैं recently में आप एक इकस्परिमेंट यो ढाली हे है बहुत सबकुछ यहां पर कमपलेटली रखा हुए है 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 और बस ऐसी कुछ है हमारा यह इस्टूडियो जो कि आपने वीडियो में पूरा तो काइस मैं आपको बता दूँ तो हमारा कुछ इस तरीके से दिखता है यह देखिए मैं यहाँ पर अपना एक्सपरिमेंट करता हूं यह हमारे एक और भी कावाड़ा भर हुआ है स्पूरी गैलरी में यहाँ पर रखा देता है साथ मेरे पाद यह पूरा भूसर कावाड़ मुझे लगता है कि आपको मेरे यह वीडियो शेर कर लेगे तो काईस मेरे बृटियो अच्छे लगे तो प्लीज काईस गृवडियो को शेयर करें और और हाँ यह आपको लगता है कि मैं अपने स्टूडियो में कुछ इंप्रूब्मेंट कर सकता हूं तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जाके जबू बताने कमेंट करके कि आपने इस्टूडियो में यह कुछ अलग से पुछ भी करने सब्सक्राइब आपको यह फिलाल तो यह वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें कमेंटर में मिलते हैं हमारी न्यू वीडियो में एक्समेंट डाली तो इच्छी गाइस बाइबाए टाटा आज के लिए बस इतना ही